सभी किसान भाइयों को नमस्कार। Kisan Mitra यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज का वीडियो बनाने का हमारा एक ही कारण है कि अप्रैल मंथ में आपके Dragon fruit के प्लांट Yellow होने लगे, यानी पीले पड़ने लगे हैं। इसका क्या कारण है, कैसे आप उन्हें क्योर कर सकते हैं, अभी आपको अपने प्लांट की कैसे केयर करनी है और हमारे Dragon fruit फार्म पे अभी हम क्या-क्या प्रिकॉशन ले रहे हैं और किस तरह से हम अपने प्लांट्स को मेंटेन रख रहे हैं। अगर हमारे द्वारा बनाई हुई वीडियो आपको पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और ये बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली कोई भी वीडियो आप मिस ना करें। ये हमारे फार्म का आज रिसेंट व्यू है। आज 14 अप्रैल है। अभी के समय आप देखेंगे कि पूरे प्लांट एक साइड से Yellow हो चुके हैं। जो पुराने लीफ थे वो लगभग सभी Yellow हो चुके हैं और एक Fungus जैसा अटैक आना चालू हो गया, यानी गलना चालू हो गया एक साइड से। ये एक साइड में आप कहीं पे भी देख लीजिए, पूरे फार्म का यही हाल है। एक साइड के पूरे लीफ Yellow हो चुके हैं। इसका क्या कारण है? इसका एक ही कारण है, ये डायरेक्ट सन के कांटेक्ट में आने की वजह से, क्योंकि अभी टेम्परेचर मोस्टली देखा गया है कि अप्रैल मंथ में नॉर्थ जोन में टेम्परेचर 38-39 के ऊपर नहीं जाता था कई सालों से, लेकिन इस बार 122 साल का रिकॉर्ड ब्रेक हुआ है। अभी हमारे यहाँ का टेम्परेचर 43 डिग्री जा रहा है और एटीन्थ और नाइनटीन्थ को फोर-, फोरकास्ट में दिखा रहा है कि 45 डिग्री तक ये जाएगा। इस तरह से आप देख रहे हैं कि ये सेल्स डैमेज होने के कारण में लीफ ऐसे गलना चालू हो गए एक साइड से। तो अभी आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है, कैसे अपने प्लांट को इन Yellow होने से बचाना है ताकि इस तरह का अटैक आपके फील्ड में ना आए, और हम किस तरह से प्रिकॉशन कर रहे हैं और आगे आने वाले समय में हमको किन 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 बातों का ध्यान रखना चाहिए। हमारे करीबन चार साल के एक्सपीरियंस में ये पहली बार हुआ है। ये आप ये समझ के चलिए कि ये क्लाइमेट चेंज होने के कारण भी ऐसा हो सकता है, क्योंकि अप्रैल मंथ में इस तरह की परेशानी हमने कभी झेली नहीं थी, क्योंकि हम तैयारी कर रहे थे मई और जून के लिए, लेकिन ये इस बार गर्मी अप्रैल मंथ में ही 43-45 के आसपास पहुंच चुकी है, तो मई और जून में तो क्या हालत होने वाली है। तो अभी इसकी तैयारी हमको अभी से हम लग चुके हैं। सबसे इम्पोर्टेंट है कि पौधों को हल्का छाया मिले। इसके लिए हम क्या कर सकते हैं? इसके लिए हम इंटरक्रॉप कर सकते हैं। बीच में हम मई और जून के लिए इंटरक्रॉप की तैयारी कर रहे थे, लेकिन हमने उससे पहले ही चालू कर दिया अभी, क्योंकि अभी एक हफ़्ता बाद हम करने वाले थे, लेकिन हमने एक हफ़्ता पहले ही करना चालू कर दिया, क्योंकि इस बार गर्मी समय से पहले ही आ चुकी थी और इस तरह का हमारे फील्ड का येलोइश होने के कारण में इस तरह से हमारे पौधे झुलस रहे थे। तो उनको बचाने के लिए आप इंटरक्रॉप कर सकते हैं। इंटरक्रॉप में आप किन किन फसलों को लगा सकते हैं? मक्का, बाजरा, जवार, हर हर इस तरह की आप फसलें लगा सकते हैं, क्योंकि ये सत्तर से अस्सी दिन की फसलें होती हैं और पक्के तैयार हो जाती हैं और उसके बाद में आप उनको निकाल सकते हैं जैसे ही आपकी गर्मी ख़त्म हो जाती है। तो कोशिश ये कीजिए कि मक्का हमने इस बार बीजा है, यानी इस बार हमने मक्का लगाया है। ये हमारा नया फील्ड है, इसमें भी इस तरह की परेशानी देखने को मिल रही है और ये परेशानी हमको सिर्फ एक ही साइड में देखने को मिलती है, चाहे वो हमारा पुराना फील्ड हो चाहे हमारा नया फील्ड हो। दूसरा साइड अगर आप देखेंगे, ये पोल का दूसरा साइड है, यहाँ आप अगर देखेंगे तो एक भी लीफ आपको Yellow नहीं दिखाई देगा, पूरा टोटली ग्रीन है। इसका क्या कारण है? क्योंकि यहाँ पे डायरेक्ट सनलाइट नहीं आती, ये ईस्ट टू वेस्ट डायरेक्शन में ये पूरे पूरे पोल लगे हुए हैं, तो एक साइड में ही इसमें डायरेक्ट सनलाइट का प्रभाव पड़ता है। धूप आती है लेकिन डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आ पाते धूप के, तो इस साइड में पूरा आपको ग्रीनरी दिखाई देगी, यहाँ एक भी लीफ एक साइड का आपको Yellow नहीं दिखाई देगा। वहीं इसके अपोजिट साइड में अगर आप देखेंगे तो लगभग सभी लीफ आपके Yellow हो चुके हैं। जो नए लीफ हैं उन्हें छोड़ के पुराने लीफ जो भी हैं आपके वो पूरे Yellow हो चुके हैं दूसरी साइड में। इस साइड में देखिए कितना ग्रीन हो चुका है ये, यहाँ पे कोई भी साइन आपको ना Fungus का ना ही येलोइश का। और वहीं पे आप दूसरी साइड में देखिए ये हल्के हल्के पीले पड़ने लगे हैं लीफ। और जो नए लीफ हैं जिन्होंने अपनी लेंथ पकड़ ली है, यानी अपना पूरा उन्होंने ग्रोथ कर लिया है, उसमें अभी आपको इस तरह का ऐसे साइन दिखाई देंगे जैसे उसके अंदर से पूरा मॉइस्चर निकल चुका है, यानी हल्का हल्का वो सिकुड़ना चालू हो गए। इसका क्या कारण है ये देखिए, यहाँ पे आपको ये नया लीफ है, इसने अपनी पूरी ग्रोथ पकड़ पकड़ ली है, यानी ये अपना पूरा ग्रोथ ले चुका है लगभग। तो अभी आपको ऐसे दिखाई देंगे जैसे ये सिकुड़ चुके हैं, इनके अंदर में वाटर कंटेंट लगभग ख़त्म हो गया है। तो ये घबराने की बात नहीं है, ये हमने जानबूझ के रखा हुआ है, हम इसमें ज़्यादा पानी नहीं दे रहे हैं। इसका कारण क्या है ज़्यादा पानी ना देने का? अगर हम इस समय पे ज़्यादा पानी देंगे तो इसके अंदर में वाटर कंटेंट इकट्ठा होना चालू हो जाएगा लीफ पे, और जैसे ही डायरेक्ट सनलाइट इसके ऊपर में गिरती है, क्योंकि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, तो उसके अंदर से सेल डैमेज होने के कारण में पानी ऐसे ही इसमें से टपकने लगेगा जैसे Fungus आ गई हो। तो इसको मैच्योर होने के लिए भी समय मिल जाएगा, क्योंकि इसके अंदर से पूरा वाटर कंटेंट निकल जाएगा। और जैसे ही मानसून आएगा, ये आपको जो सुकड़े हुए लीफ दिखाई दे रहे हैं, जो सुकड़ चुके हैं, ये दोबारा से हरे भरे हो जाएंगे और अपने पानी की मात्रा अपने आप ऑटोमेटिक पूरी कर लेंगे एटमॉस्फेयर से। तो आप <clears throat> गर्मी के समय में ज़्यादा पानी ना देते हुए पानी हल्की नमी नमी मेंटेन करके रखिए अपनी मिट्टी में। ऐसा ना हो कि एकदम सूखा ही हो जाए, हल्का हल्का नमी मेंटेन करके रखिए, ज़्यादा पानी देने की इसमें ज़रूरत नहीं रहती। Dragon fruit farming में यह है कि पौधा पानी को पसंद करता है, लेकिन गर्मी के समय पे हम पानी इसके लिए कम करते हैं ताकि हमारे लीफ के अंदर में पानी की मात्रा कम हो जाए, हमारा प्लांट मैच्योर हो और फ्रूटिंग सीज़न में हमको ज़्यादा से ज़्यादा फ्रूट मिले।
उन्हीं लीफ के ऊपर में फ्रूट सेट होंगे जो मैच्योर हो चुके होंगे। ज़्यादा लीफ रखने से मतलब नहीं है कि आपके ज़्यादा फ्रूट आएंगे आएंगे। फ्रूट उन्हीं पे आएंगे जो आपकी लीफ मैच्योर हो चुके हैं। यहीं पे आप देखेंगे ये पौधा हमारा शेडिंग में था। ये शेडिंग है, ये समझ के चलिए कि हमारे फार्म के अंदर में है, बाउंड्रीज़ के अंदर में, और यहाँ चारों तरफ में पेड़ पौधे लगे हुए हैं। ये इकलौता फार्म, इकलौता पोल ऐसा है जिसके ऊपर आज तक हमको कभी Fungus का अटैक नहीं देखने को मिला। पूरे लीफ हरे दिखाई देंगे आपको, एक भी लीफ किसी भी साइड से यहाँ आपको Yellow नहीं दिखाई देगा। इसका क्या कारण था? क्योंकि ये 40-45% पौधा शेडिंग में रहता था हमेशा, ना ही इसके ऊपर में डायरेक्ट कोई फोग डलता था सर्दी के समय पे, ना ही इसको डायरेक्ट Sunburn का कोई इशू होता था। इसकी आप ग्रोथ भी देख सक देख सकते हैं और इसका कैनोपी कितना अच्छे से फुल हो चुका है, नए सूट्स कितने अच्छे से ग्रोथ कर रहे हैं, ना ही कोई Fungus का साइन आपको दिखाई दे रहा है। तो अभी की सिचुएशन में हमको क्या करना चाहिए? अभी हम Green Miracle का स्प्रे कर रहे हैं। ये डिपेंड करता है कि आप उसकी कितनी मात्रा ले रहे हैं, आपकी कैनोपी के ऊपर में डिपेंड रहता है ये। मान लीजिए आपका तीन साल का पौधा है तो आप सेवेंटी सेवेंटी फाइव एम एल तक ले सकते हैं इसको पंद्रह लीटर की स्प्रे टैंक में। अगर आपका प्लांट का एज कम है तो आप फिफ्टी एम एल तक इसको यूज़ कर सकते हैं, इसका कोई नुकसान नहीं होता। ये Green Miracle क्या काम आता है, ये जो पौधे पीले पड़ जाते हैं आपके Dragon fruit के प्लांट्स, उसको दोबारा से रिकवर करने का काम आता है, यानी दोबारा से उसको ग्रीन कर देता है। ये ऐसे एक तरह से स्ट्रेस रिलीफर है। ये प्लांट में किसी भी तरह का अगर स्ट्रेस आता है Sunburn की वजह से या डायरेक्ट हीट स्ट्रोक की वजह से, तो ये उसको दोबारा से रिकवर करने के लिए मदद करता है। और उसको थोड़ा ये डायरेक्ट सनलाइट जो पड़ती है लीफ के ऊपर में, उसको एक तरह से रिफ्लेक्ट भी करता है। खाली इसके भरोसे पे काम नहीं चल सकता, क्योंकि अगर आप ये सोच रहे हैं कि पूरा सीज़न Green Miracle का स्प्रे करके ही निकाल देंगे तो ये चीज़ आप अवॉइड कर दीजिए। आप इसके बीच में इंटरक्रॉप ज़रूर करें, क्योंकि इंटरक्रॉप का बहुत ज़्यादा फ़ायदा रहता है कि वो डायरेक्ट जो सनलाइट है उसको एक तरह से रोक लेती है और फ़िल्टर करके ही धूप आपके पौधों तक पहुंचती है, क्योंकि फ्रूटिंग सीज़न में इसको धूप की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत रहती है। तो ज़्यादा धूप भी ना मिले तो और कम भी ना मिले तो उस हिसाब से इंटरक्रॉप आप अपने हिसाब से कीजिए। अगर ज़्यादा घने इंटरक्रॉप के पौधे हो जाते हैं बीच में तो आप उन्हें धीरे धीरे छांट करके निकाल दीजिए, क्योंकि हमने पिछली बार हरड़ बीजा था तो तो वो काफ़ी घने हो चुके थे और फ्रूटिंग सीज़न में हमें फ्रूट कट करने के लिए काफ़ी समस्या आ रही थी, क्योंकि निकलने आने जाने के लिए जगह नहीं बची थी। तो आप इस बार कोशिश कीजिए कि मक्का बीजें, क्योंकि ये सीधा स्ट्रेट जाता है और सत्तर से अस्सी दिन की फ़सल रहती है ये। आपका समर का सीज़न पूरा निकाल देगी ये फ़सल, डायरेक्ट धूप नहीं आ पाएगी आपके पौधे पे, और पूरी घनी ना होने के कारण में ये एक फ़िल्टर करके ही धूप आपके पौधे को देगी। तो कोशिश कीजिए इस बार मक्का लगाइए, मक्का का भी एक बार रिजल्ट ज़रूर देखें। और सत्तर से अस्सी दिन जब कंप्लीट हो जाएंगे तो आप उसको ईज़िली निकाल सकते हैं। तो आशा करते हैं आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ में अगली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।